महाकाली मैं।
माता दी भक्तों, आज का जो वीडियो है, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको devi kavach सुनाने जा रहा हूँ, जो कि पूर्ण रूप से हिंदी में होगा। इसको आप ध्यान से सुनिए। आपके घर पे आपके ऊपर कोई भी कष्ट है, कोई महासंकट है, कोई भूत प्रेत बाधा, कोई किया कराया, कोई तंत्र विद्या, कोई महासंकट, किसी भी प्रकार का टोना टोटका या कोई भी आपके जीवन में उलझन, डर, भय, कुछ भी चीज़ें हैं, ये सुनते ही आपके जीवन में ये सारी चीज़ें तुरंत भाग जाएंगी और आपके शरीर की रक्षा होगी। आपके शरीर का एक kavach जागृत हो जाएगा, जिसमें माँ भगवती आपको आशीर्वाद देगी और स्वयं आपकी रक्षा करेगी। तो इस kavach को आप एक दिन में तीन बार सुनिए तो बहुत ज़्यादा फलदायी है। जो लोग तीन बार ना सुन सकें तो कम से कम सुबह उठ के या रात में सोने से पहले एक बार ज़रूर सुने। कहीं जा रहे हैं, किसी कार्य के लिए जा रहे हैं, किसी अच्छे कार्य के लिए जा रहे हैं, चाहे बुरे कार्य के लिए जा रहे हैं, तो इसे सुन के ज़रूर जाएं। आपकी सभी प्रकार की समस्याओं का हल है ये durga kavach. तो इसे सुनिए और माँ भगवती का आशीर्वाद पाइए।
अब मैं devi kavach पढ़ने जा रहा हूँ माँ देवी भगवती की कृपा से। माँ आशीर्वाद देना, भगवती माँ भूल चूक की माफ़ी देना। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। मार्कंडे ऋषि बोले, हे पितामह, आप हमें कोई ऐसा परम गुप्त साधन बताइए जिसके द्वारा मनुष्य की सभी प्रकार से रक्षा हो और जो भी अभी तक आपने किसी को बताया भी ना हो। ब्रह्मा जी बोले, हे विप्रवर, इस प्रकार का साधन तो परम पवित्र एवं परम गुप्त देवी जी का kavach ही है। इसी से प्राणी मात्र का कल्याण एवं सब प्रकार की रक्षा होती है। उसे सुनिए। देवी जी की नौ मूर्तियों के नाम इस प्रकार हैं। पहली शैलपुत्री, दूसरी ब्रह्मचारिणी, तीसरी चंद्रघंटा, चौथी कुष्मांडा, पांचवी स्कंद माता, छठी कात्यायनी, सातवीं कालरात्रि, आठवीं महागौरी और नौवीं सिद्धदात्री है। जो मनुष्य अग्नि में जल रहा हो, युद्ध भूमि में शत्रुओं के मध्य फंस गया हो अथवा घोर संकट से ग्रस्त हो, वह मनुष्य भगवती की शरण में पहुंच जाए तो उसके घोर संकट दूर हो जाते हैं। जो भक्ति भाव से देवी जी का स्मरण करते हैं उनकी सभी प्रकार से उन्नति होती है। हे भगवती, जो भी आपका स्मरण करते हैं निसंशय उनकी आप रक्षा करती हो। प्रेत की सवारी करने वाली चामुंडा देवी हैं। वाराही महिष पर, इंद्री हाथी पर, वैष्णवी गरुड़ पर, माहेश्वरी बैल पर, कुमारी मोर पर और लक्ष्मी कमल के आसन पर विराजमान है। श्वेत रूप धारण करने वाली वृषभ वाहन वाली ईश्वरी देवी है।
हंस पर चढ़ी हुई सभी आभूषणों से भूषित ब्राह्मी देवी है। इस प्रकार अनेक रत्नों से विभूषित सभी योग शक्तियों से संयुक्त ये सब माताएं हैं। ये सभी देवियां क्रोध युक्त मुद्रा में है, रथों पर सवार होकर दर्शन देने आती हैं। ये शंख, चक्र, गदा, शक्ति, हल, मूसल, खेटक, तोमर, परसु, पास, कुंद, त्रिशूल, उत्तम आयुध, सारंग, धनुष इत्यादि अस्त्र शस्त्र दैत्यों के शरीर नाश के लिए, भक्तों को अभय देने के लिए एवं देवताओं के हित के लिए धारण करती है। हे देवी, आपके दर्शन कठिन है। शत्रुओं के भय को बढ़ाने वाली देवी जी, मेरी रक्षा कीजिए। पूर्व दिशा में मेरी रक्षा इंद्री देवी करे। अग्निकोण में मेरी अग्नि देवता, दक्षिण में वाराही, नेतृत्व कोण में खड़ग धारिणी, पश्चिम में वारुणी, वायु कोण में मृगवाहिनी, उत्तर में कौमारी, ईशान कोण में शूलधारिणी, ऊपर ब्रह्माणी जी, नीचे वैष्णवी देवी रक्षा करे। इस प्रकार सब वाहिनी चामुंडा देवी दसों दिशाओं में रक्षा करें। जया मेरे आगे की, विजया मेरे पीछे की, बाईं ओर अजीता, दाईं ओर अपराजिता रक्षा करे। उद्योगतनी मेरी रक्षिका की, उमा मेरे मस्तक पर विराज कर। भौहों की यशस्विनी, भौहों के मध्य में त्रिनेत्रा, नासिकाओं की यम घंटा देवी, नेत्रों के मध्य में शंखनी, कानों की द्वारवासिनी, कपोलों की कालिका, कानों के मूल देश की सांकरी देवी रक्षा करे। नासिका की सुगंधा, ऊपर के होंठ की चर्चिका, नीचे के होंठ की अमृतकला एवं जीभा की सरस्वती देवी रक्षा करे। दांतों की कौमारी, कंठ की चंडिका, गले की चित्रघंटा, तालु प्रदेश की महामाया रक्षा करे। चिंबुक की कामाक्षी, वाणी की सर्वमंगला, ग्रीवा की भद्रकाली, पृष्ठ अस्थियों की धनुर्धरी रक्षा करे। कंठ से बाराही भाग की नीलग्रवा, कंठ नालिका की नलकूबरी, दोनों कंधों की खंगनी एवं मेरे भुजाओं की व्रजधारिणी रक्षा करे। दोनों हाथों की दंडनी, अंगुलियों की अंबिका, नाखूनों की शूलेश्वरी, कुक्षी की कुलेश्वरी रक्षा करे। हृदय की ललिता देवी, उदर की शूलधारिणी रक्षा करे। स्तनों की मद देवी, मन की शोक विनाशिनी, नाभि की कामनी, गुप्त इंद्रियों की गुहोश्वरी, लिंग की पूत कामिनी, गुदा की महिष वाहिनी रक्षा करे। कटी की भगवती, घुटनों की विंध्यवासिनी, जंघाओं की महाबली देवी रक्षा करे। गुल्फों की नारसिंही, पांव के तलवों की तेजस्वी, अंगुलियों की श्रीधरी देवी और तलवों की पर्वतवासिनी रक्षा करे। नाखूनों की दंष्ट्रा कराली, केशों की ऊर्ध्वकेशनी, रोम छिद्रों की कौमारी और त्वचा की वागेश्वरी रक्षा करे। रक्त, मजा, वसा, मांस, अस्थियों एवं मेदे की पार्वती, अंतड़ियों की कालरात्रि, पित्त की मुक्तेश्वरी रक्षा करे। पद्म कोश की पद्मावती, कफ की चूड़ामणि, नाखूनों के तेज की ज्वालामुखी, सभी संधियों की अमेघा देवी रक्षा करे। हे ब्राह्मणी, आप मेरे विरह की रक्षा करें। छाया की छत्रेश्वरी और मन बुद्धि अहंकार की धर्मधारिणी रक्षा करे। प्राणों की कल्याण शोभना और शब्द स्पर्श रूप रस गंध इन पांच इंद्रियों की योगिनी सत्व रज तम की नारायणी सर्वदा रक्षा करे। आयु की वाराही, धर्म की वैष्णवी, यश एवं कीर्ति की लक्ष्मी तथा धन विद्या की चक्रिणी रक्षा करे। इंद्राणी मेरे गोत्र की, चंडिका मेरे पशुओं की, महालक्ष्मी मेरे पुत्रों की, भैरवी भार्य की रक्षा करे। मेरे पथ की सुपता, मार्ग की क्षेमंकरी, राजा के दरबार में महालक्ष्मी एवं सभी दिशाओं में स्थिर होकर विजय मेरी रक्षा करे। और जो भी स्थान kavach में नहीं आए और जो आरक्षित हैं उन स्थानों की पापनाशिनी जयंती देवी रक्षा करे। मनुष्य आदि अपना मंगल चाहता है तो एक भी बिना kavach ना जाए। kavach से नित्य रक्षित मनुष्य जहां जहां भी जाता है वहीं से उसे धन का लाभ तथा सभी कामनाओं की सिद्धि प्राप्त होती है। पृथ्वी पर उस पुरुष को ऐश्वर्य एवं अतुल संपत्ति प्राप्त होती है। वह मनुष्य निर्भय हो जाता है। युद्ध भूमि में कोई भी उसे नहीं जीत सकता। त्रिलोक भर में पूजा जाता है। यह devi kavach देवताओं को दुर्लभ है। इसको अत्यंत श्रद्धा के साथ सावधान होकर जो तीनों संध्याओं में नित्य पढ़ लेता है उसे देवी कला प्राप्त होती है और कोई भी उसे तीनों लोकों में पराजित नहीं कर सकता। उसे अकाल मृत्यु नहीं आती। वह सौ वर्ष से भी अधिक आयु पाता है। ये kavach उसका तेज, यश और कीर्ति बढ़ा देता है। चंडी पाठ करने वाला पहले kavach पाठ कर ले। जब तक पर्वत वन कानूनों के साथ ये पृथ्वी टिकी रहती है तब तक ऐसे पुरुष की संतति होने पर महामाया की कृपा से देव दुर्लभ परम स्थान की प्राप्ति होती है। kavach का पाठ करने वाला सुंदर रूप को पाकर सदा शिव के साथ आनंद पाता है। बोलो अम्बे मात की जय, बोलो दुर्गे मात की जय, बोलो आदि शक्ति की जय।
ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। तो ये था भक्तों durga kavach का पाठ। आप सबने सुना। इसे जो भी लोग सुनेंगे उनका शरीर, उनका परिवार, उनका घर किलित रहेगा, सदा शिव के साथ आनंद में रहेगा। माँ भगवती सदा उसके साथ रहेंगी, हमेशा उसकी रक्षा करेंगी। और इस kavach को पढ़ने के बाद आपको कोई भी कष्ट, कोई संकट नहीं आएगा। इसके अलावा कोई भी भगत अगर दरबार से जुड़ के कोई भी मनोकामना बोलना चाहता है तो जुड़ के, लाइव जुड़ के या ऑडियो मैसेज, ऑडियो कॉल के माध्यम से आप मुझे मैसेज भेज सकते हैं। देवी भगवती सच्ची शक्ति डाटकाली के दरबार में कोई भी खाली नहीं जाएगा, माँ की अपरंपार कृपा उसे मिलेगी।
तो बाकी मैं सभी भक्तों के लिए यही प्रार्थना करता हूँ, जो भी देवी भगवती सच्ची शक्ति माँ डाट काली के दरबार से दिल से, मन से और श्रद्धा भाव से जुड़े, उसकी समस्त मनोकामनाएं पूरी हों, उसके कष्ट रोग दोष दूर हों, माँ भगवती उसके अंधन के भंडारे भरें। जय माता दी।